22 दिन खरा पड़े बिजली ट्रांसफार्मर को शियूपरी विधायक दिवेंद्र ज्यन ने बदलवाया शियूपरी शहर के वाट क्रमांग के एक बच्छोरा में पिछले 22 दिनों से डीपी फुकी हुई पड़ी थी मामली को लेकर यहां के रहवासियों ने कई बार बिजली विभाग को सूचना दी लेकिन कोई कारेवाही नहीं हुई बीती रूज यहां के वाट वासी पुराने बस स्टेंड इस्थित एई दफ्तर पहुचे और घिराव करते हुए नारेबाजी की और डीपी बदलने को लेकर जई कोई ग्यापन सौपा गया और कहा कि अगर डीपी नहीं बदली तो आंदूलन करेंगे लेकिन इसके बाद भी उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई जिस पर वाट क्रमांकेक के पार्श्वद अमर्दीव शर्मा वाड वासियों के साथ विधायक द्रिवेंद्र जैन के पास पहुचे और उन्होंने अपनी समस्या के बारे में अफ़गत कराया विधायक दिविंद्र जैन ने तुरंत बिजली विभाग के संबंदे दिकारियों को फोन लगाया और जल्द समस्या का निराकरण की ये जौने की बात कही जिस पर अगले ही दिन बिजली विभाग के करमचारी नई डीपी लेकर पहुचे और फुकी हुई डीपी को उतार कर नई डीपी लगाए गई विधायक दिविंद्र जैन ने अपने पुत्र सक्षम जैन को बेजा और काम देखने को कहा है जिस पर सक्षम जैन मौके पर पहुचे और उन्होंने अपने ही सामने फुकी हुई डीपी को उतरवा कर नई डीपी लगवाई सक्षम ने कहा कि उन्हें पिता द्वारा काम देखने को कहा गया था जिस पर वा मौके पर पहुचे उनका कहना था कि श्वेत्र कि किसी भी नागरी को परेशानी आती है तो वा परेशानी विधायक देविंद्र जैन की होगी और उसका निराकरण या था संभव क्या जाए हमारे साथ मौझूद है विधायक देविंद्र जैन के पुत्र सक्षम जैन तो आज वहाँ डीपी बदल रही है तो मौके पर वहाँ काम को देखने आया तो आपका इस बारे में क्या कहना है पुछले पंदा बीज गन से लाइट बनती है तो जनता और जनता के प्रते अपका नाम क्या है अमर्दी करद बात से पार स्थिरे clay जिए इत्य अफिर दौन सना होंग कि ना जाईंज है जान फारे वाये से पियार सि फढ टलन सरे लगैーム में कि लाइन हमारे चाल भी जाए कि लिए इसलीए दिजाए जीए बहुत बहुत है और हमारे सक्षम दन्वाद को खुद आए आपर साथ में घृट को खुद आए और भी मुश्किल से आधे गंटें को बादे लाइट चाल भी जाए कि